नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं आपको ऑयली हेयर्स की समस्या से राहत पाने के लिए कुछ प्राकृतिक तरीकों के बारे में बताने वाली हूँ। जड़ों के प्राकृतिक तेल का स्राव आपके बालों को स्वस्थ रखने में मददगार होता है, लेकिन अगर आपके बालों में तेल का उत्पादन ज़्यादा हो रहा है तो इसे ऑयली हेयर्स कहा जाता है। ये कई कारणों से होता है, जैसे कि आनुवांशिक, हार्मोनल असंतुलन, अधिक तनाव की वजह से या फिर ज़्यादा तेली खाना खाने से और बालों की देखभाल ना करने से भी यह प्रॉब्लम हो जाती है। तेली बाल को संभालना मुश्किल होता है, जिसकी वजह से वो इकट्ठे होने लगते हैं। तेली बालों की वजह से डैंड्रफ और खुजली भी हो जाती है। बाल इस तरह आपके बिना धुले बेजान और गंदे दिखने लगते हैं दोस्तों। लेकिन आप कुछ घरेलू उपायों का इस्तेमाल करके इस समस्या से राहत पा सकते हैं। तो आज मैं आपको उन्हीं में से कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में जानकारी दूंगी। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें, ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। आप इस समस्या से राहत पाने के लिए ब्लैक टी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। काली चाय में एस्ट्रिंजेंट होते हैं जिन्हें टैनिक एसिड कहा जाता है। इनकी मदद से जड़ों के छिद्र टाइट हो जाते हैं और अधिक तेल जो होता है ना, वो रुक जाता है। इसके लिए सबसे पहले एक कप में एक या दो चम्मच काली चाय की पत्तियां मिला लीजिए, फिर 10 मिनट के लिए इसे ऐसे ही उबलता रहने दीजिए। अब चाय की पत्तियों को छान लीजिए और फिर मिश्रण को ठंडा होने के लिए रख दीजिए। फिर इस गुनगुने मिश्रण को अपनी जड़ों और बालों में लगाइए। अब इस मिश्रण को बालों में पाँच मिनट के लिए ऐसे ही लगा हुआ छोड़ दीजिए और फिर अपने बालों को शैम्पू से वॉश कर लीजिए। ऑयली बालों से छुटकारा पाने के लिए आप हफ्ते में दो या तीन बार इस प्रक्रिया को दोहराइए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों, आप ऑयली बालों को दूर करने के लिए बेकिंग सोडे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके लिए एक चम्मच बेकिंग सोडे को तीन चौथाई पानी में मिला लीजिए, जिससे कि एक पेस्ट तैयार हो सके। अब इस मिश्रण को गीले बालों में लगाइए और कुछ मिनट तक इसे ऐसे ही लगा हुआ छोड़ दीजिए और फिर अपने बालों को गर्म पानी से वॉश कर लीजिए। इस मिश्रण को हफ्ते में एक या दो बार ज़रूर लगाइए दोस्तों।
बेकिंग सोडे में तेल को अवशोषित करने के गुण होते हैं और इसीलिए इसे तैलीय बालों के लिए सबसे बेहतरीन उपायों में से एक माना जाता है। इसके साथ ही बेकिंग सोडे में मौजूद एल्कलाइन जड़ों का पीएच स्तर संतुलित करता है और अगर आपके बालों से स्मेल सी आती है तो उसको भी दूर कर देगा दोस्तों ये। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।